Student of class one, अस्सलाम वालेकुम। आज हम बेसिक Mathematics पार्ट वन में करेंगे पेज नंबर 101। आप अपना इंडेक्स निकालेंगे और पेज नंबर 101 पर डेट डालेंगे और यहाँ पर भी आज की डेट डालेंगे। आज हमारा टॉपिक है मल्टीप्लिकेशन, जो कि हम पहले भी कर चुके हैं। मल्टीप्लिकेशन मैंने आपको पहले भी बताया था कि रिपीटिशन ऑफ एडिशन होता है, यानी एक नंबर को हमें कई दफ़ा अगर ऐड करना है तो उसका सिंपल मेथड जो है वो मल्टीप्लिकेशन, मल्टीप्लिकेशन कहलाता है। सपोज़ जैसे 9 को अगर हम 2 टाइम प्लस करेंगे तो 18 आंसर आएगा, लेकिन इसको हम सिंपल जब कर देंगे टू नाइन ज़ा टू के टेबल को हम 9 तक पढ़ेंगे तो टू नाइन ज़ा एटीन। इस, अ, मल्टीप्लिकेशन सम्स के लिए आपको टेबल का याद होना बहुत ज़रूरी है। नेक्स्ट है सेवन एट ज़ा फिफ्टी सिक्स, सिक्स सेवन ज़ा फोर्टी टू, फोर टेन ज़ा फोर्टी, यानी अगर हम 10 को 4 टाइम प्लस करेंगे, करने, करेंगे तो उसके बजाय सिंपल मेथड हम मल्टीप्लाई कर देंगे 4 को 10 से तो हमारा आंसर आ जाएगा। फ-, अ, उसके बाद है फोर सिक्स ज़ा ट्वेंटी फोर, सेवन थ्री ज़ा ट्वेंटी वन, फोर फोर ज़ा सिक्सटीन, सिक्स नाइन ज़ा फिफ्टी फोर, थ्री एट ज़ा ट्वेंटी फोर, फाइव टेन ज़ा फिफ्टी, सिक्स सिक्स ज़ा थर्टी सिक्स एंड फाइव फोर ज़ा ट्वेंटी। तो ये आपका मल्टीप्लिकेशन मैंने यहाँ तक करा दिया, आगे आप खुद करेंगे और इसके साथ टेबल को लर्न करना मत भूलिएगा, ये हमेशा आपके काम आएंगे। तो मल्टीप्लिकेशन का मतलब है रिपीटिशन ऑफ एडिशन। एक नंबर को बार-बार ऐड करने के बजाय अगर हम मल्टीप्लाई कर देंगे उसको तो वो हमारे लिए सिंपल और इजी हो जाएगा। ओके, अल्लाह हाफिज़।